आजको नाम वे अट के लिए इन प्रोश ए ligeकों इन पए सके पहुए एजए कंपा होटीके आज जो हुमारा चैप्टर है उसका नाम है इलेक्ट्रो मेहने क्नेटिजिम इलेक्ट्रो मेहने क्रना न sûचिज Show ये एक combination है इलेक्ट्रो का और magnetism का सबसे पहले हम इलेक्ट्रो के बारे में देखे हमें मालूम है कि इलेक्ट्रो का word जो है वो लग्स electricity से निकला है electricity का मतलब है कि जब भी electricity हम इस चीज़ को कहते हैं कि अगर किसी भी circuit के अंदर से current flow कर रहा हो तो उसे हम लोग electricity कहते हैं यह हमारा पर circuit है और हम लोग उनी बैटे के साथ internet किया हुआ तो positive terminal यह है और negative terminal यह जैसी ही हम assault ??ко угление जाईím कि हमारा current जो है वह positive terminal to negative terminal dot which flow करता है और इस still इंदर से current पास करता है इस चीज़ को हम electricity प्रफिटिक का जब हम लोग उने चप्टर पढ़ आता तो उसमें लोग उने ये भी बताया था कि जो होते हैं कि उरसे जो क्रण्ट फ्लो करता है उसे कन्वेंशनल क्रण्ट कहते हैं और इलेक्ट्रोन क्रण्ट के थे और दोने को जो combination है उससे basically electricity कहा जाता है इस बात को हम लोगों ने chapter number 13 में बहुत ही ज़्यादा detail way में बढ़ा है यहां पर सिर्फ हम simple concept पढ़ रहे हैं कि electricity आखर है क्या electricity के बरह में बता है कि जब भी current किसी circuit के अंदर से flow होता है यह पास होता है तो हम कहते हैं कि इसमे electricity produce हो रही है जिबके जो magnetism है magnetism हम basically कह सकते हैं कि magnetic property है किसी भी magnetic material की जिसकी वारस ही किसी भी ऐसी material को जिसके अंदर magnetic property पाई जा सकती है या ऐसा material जो magnet की तरफ attract हो सकता है उन्हें अपनी तरफ attract कर लेता है तो इस जिसको हम हम लग magnetism कहते हैं यानि कि magnetic properties magnetism को हम लग magnetic properties से define कर सकते हैं magnetic properties basically किसी चीज़ के attraction की वरसे produce होती है और electromagnetism का basically मतलब यह है कि ऐसा magnetism जिसमे magnetism produce और ड्यू तो पासज ऑफ electric current मतलब जब भी किसी चीज़ के अंदर से electric current पास हो रहा है और उस metal की बनी हुए है तो उसके अंदर जो है elektromagnetism का phenomenon produce हो जाएगा मतलब फिनामेन हमें नजर आएगा let's say कि इस तरीकी से हम पढ़ते हैं कि for example हमारे पास यह कोई है let's say कि एक कोई है हमारे पास इस तरीके की इस तरह से बना लेते हैं इस को अगर मैं बैटरी के दोनों टर्मिनल से कनेक्ट कर दूँ लगसे कि मैंने इस कोई को बैटरी के दोनों टर्मिनल के साथ कनेक्ट करके circuit complete कर दियें यह में बस positive टर्मिनल है और यह negative टर्मिनल मुझे यह मालूम है कि जब किसी चीज को क्वाइल के साथ जोड कर हम लोग बैटरी के साथ कनेक्ट करने तो उसके अंदर से current flow करना शुरू हो जाता है और material कौन सा अनुछ हमें मालूम है कि यह हमारे पास metal होती है चुकि metal के अंदर हमाहे पास electron बहुत जादा होते हैं इसी वड़ा से उसके अंदर से current पास हो जाता है क्युकि ऐलेक्ट क्यों होनी की हो जाता है अब क्या होगा कि हमाहे पास current है वो positive से negative direction में flow करना शुरू हो जाता है जैसे ही current flow करता है और कैसे material के अंदर से जिसके अंदर electron है और metal की बनी हुई है तो होता क्या है इस कोई के around यहां पर magnetic lines of force circular direction में produce हो जाती है इस तरीके से इससे दिखा सकते हैं इस तरीके से circular direction में produce हो जाती है यह हमारे पास magnetic lines of force हैं जो यह show करती है कि इस coil के अंदर electromagnetism produce हो गया है इसका मतलब है कि जब भी आपके पास कोई भी coil हो कोई भी metal की चीज़ हो उसको आपने electric circuit के साथ connect कर दिया है तो उसके अंदर से जो है यह उसके अंदर electromagnetism का phenomenon produce हो जाता है उसके around magnetic lines of force जो है पैदा हो जाती है discuruses के अंदर magnetic properties आना शेरू हो जाती है जरूरी नहीं है कि आपके पस coil बिल्कुल straight coil हो हो सकता है कि आपके पस को ऐसी coil हो जो बहुत ज़्यादा चक्रों पर कंसे स्ट्रों मतलब कि इस तरह से सर्कुल हो जिसे यहां से इसके एक सीरे को दूसरे सीरे को यहां से बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया हो यह लाट सी पॉजिव है और यह वाला टर्मिनल नेगिटिव है इस तरीके से भी कोई हो सकती है तो उसके around भी जो है कि इस ट्रों की इस बěलता है चीया चाहिए हमारे नेगी नेटररा को लगाता है उसका है पारियाum पारवेरे उनकी जो प्रोपरीज है वह सेम है जब कि यह हो सकते हैं भी हो यह स्ट्रोंक हो मतली मादिध्स मादिध्स ऐवनयों है इन वी मगनाटिधी कंषर संब्रहा हमें ने मंन हैं डिश्स के दर्म Suite के दरमियांना जरू होता है बाद जगा पर cross दिया होता है जब भी हमें dot दिया हो तो dot ये indicate करता है कि current है वो जो हमारे पस पेपर के उपर दिया हो या किसी और चीज़ के उपर दिया हो तो dot ये indicate करता है कि current की जो direction है वो हमाई तरफ है towards are yourself आपकी तरफ होती है लेकिन गगा to cross आ जाजे तो कि current है वह की हमारे तरफ आप हो हमें POLइ सो आना या कि हए कि इस पेपर आपको kicks parent के अदर के ये चुल बीटिस पेपर के ग्रेंड जो है कि इस है डा बाहर बाहर की तरफ बाहर की डिरेक्शन में फ्लो कर रहा है और अगर ख्रोस दे दिया जाये तो इसका मतलब एक करन्ट बाहर वाली डिरेक्शन से अंदर वाली डिरेक्शन की तरफ फ्लो कर रहा है Magnetic substance वो substance होते हैं जो किसी भी magnet से attract हो सके और magnetic lines of force हमें मालूम है कि जब भी किसी चीज़ के अंदर magnetic phenomena produce हो जाए तो जो magnetic lines हैं यह हमारे पास आती है magnetism की जो lines है जो circular पात में आती हैं यह हम लोग magnetic lines of force कहते है magnetic lines of force कहते हैं यह magnetic lines of force जो है circular direction में होती है magnetic coil में इसके लगा अगर मैं solenite की बात करूं solenite coil जो है वो एक से ज्यादा loops के ओपर consist होती है इस तरीके से हमारे पर solenite होती है इस तरीके से हमारे पर solenite है यह solenite का एक terminal लेके इसे हम लोग उने positive से connect कर दिया और दूसरे terminal को अगर हम लोग negative के साथ connect कर दें तो हमें मालूम है कि हमारा current में positive से negative की तरफ फ्लो करना है जब हम किसी भी solenite coil को अपनी बैटरी के साथ connect कर देते हैं तो क्या होती है कि solenite के अंदर से current pass करना शुरू हो जाता है जैसे ही solenite के अंदर से current pass करना शुरू हो जाता है तो इस solenite के अंदर magnetism produce हो जाता है अब इसकी जो magnetic lines of force की direction कुछ इस तरीके से हो दर्म्यान में यानि कि इसके middle में solenite के कुछ circular path में आती इस तरीके से downward भी circle में होती है जैसे कि अभी हम लोगोंने coils की बात की थी ना एक से ज्यादा चकर पर consistency मतलब उसमें एक से ज्यादा जो है circle आ रहे थे उसी coil की हम लोगोंने बात की solenite तो इस से को resemble करती है solenite के दर्मयान में इस तरीके से से मी circle आ जाते हैं जबकि एक सायर से magnetic lines of force बाहर की तरफ निकल रही होती है और एक तरफ से जो है वो अंदर की तरफ जा रही होती है और इसमें जो है arrow इस तरीके से हम लोग दे देते हैं लटसे कि यहां से यह बाहर निकल रही है यह arrow जो है यहां पर इनके बाहर जाने की direction शो कर रहे हैं और यहां पर इनके अंदर आने की direction शो कर रहे हैं तो वह सोलेँनाइड का हिसा जहां से Magnetic Lines of Force बाहर के तेफ जारी होती हुँ जर्सी बाता है, यह रख को होती आंदर Осे रोग no call कोहरी है हमें जब भी किसी current carrying coil से जो है हमें जब भी magnetic lines of force की direction के बारे में पता करना हो तो इसकी जो direction है हम right hand rule से मालुम कर सकते हैं right hand rule से किस तरीके से लगसे कि ये हमाई पास coil है इस coil को जब आपने hand में capture कर लेते हैं लगसे ये आपका hand है इस hand में आपने इस तरीके से इसे पकड लिया है इस तरीके से ये आपके hand में कर ले flies इस तरीके से काथ आपने इसे hand में पकड अँगा है तो जो current जो है जैसे कि हम लोग ने first example की इस में upward direction में जा रहा था जैसे कि इस वाल इस एकनल में हमें मालूम है कि current इस तरीके से फ्लो कर रहा है, current की डिरेक्शन जो है वो अपर डिरेक्शन में है तो जब हम इस इस कोईल को अपने हैंड में लेते हैं, तो current की डिरेक्शन अपरड डिरेक्शन के तरफ होती है, तो जो हमारी finger का curved है, वो ये शोग करता है कि हमारी जो magnetic lines of force है, उनकी direction इस तरीके से circle है मतलब कि जब भी आप किसी coil को अपने hand में लेते हैं और उसके अपने thumb को जो है उस direction में करें जिस direction के अंदर crunch flow कर रहा है तो बाकि आपकी जो fingers की direction है वो आपको magnetic lines of force की direction देती है या आपके पस force की direction आ जाती है कि force जो है magnetic lines of force वो circular direction में आपके पास आ रही है इसी तरीके से जब आपको solid night दी जाती है solid night coil तो solid night को जो हम अपने hand में लेते हैं इस तरीके से लिए से कि यह हमारी solid night coil है इस solid night coil को हम लोगों ने कुछ इस तरीके से पकड़ा हुआ है इसे थोड़ा से से करके इंड को बना लेते हैं कि यह हमारा थंब है और थंब के बाद जो है यह हमारी circular fingers है circular fingers के बाद यह हमारे पास यह हमारा complete cross our hand तसी थरह से जिम कर लिजेगा ना कि हमारा hand आ रहा है हमने current थंब को जो है right hand का हम उस डिरेक्शन में करना है जिस डिरेक्शन में करना है हमें मालूम है कि करन जो है हमारा इस डिरेक्शन में जा रहा है यहां से स्राट होके इस डिरेक्शन में फ्लो कर रहा है तो जिस डिरेक्शन में करन फ्लो करता है उस डिरेक्शन में हम लोग थम को कर लेते हैं और बा अंदाज़ा हो जाता है कि magnetic lines of force यहां से निकलेंगी और circular direction में हो के south pole से जो है वो इसके अंदर आना शुरू हो जाएंगी तो इसे हम लोग right hand rule कहते हैं क्योंकि हम जो है क्वाइल चाहिए straight हो या solenide हो उसे capture अपने right hand में ही करते हैं और thumb की direction को direction में रखते हैं जहां पर हमारा current जिस direction के अंदर flow कर रहा हो तो बाकी finger के जो कर्व है वो हमें solar night quail की magnetic lines of force या अगर simple quail है तो उनकी magnetic lines of force की direction के बारे में बता देती है कि circular है या वो किस direction में solar night को जो पकड़ती है तो उसका हमें फाइदा यह होता है कि जैसी हमें इसे हम लोग ने बता चल जाता है तो हमें जो magnetic lines of force के बार में तो automatically बता चल जाता है क्योंकि हमें यह वालूम है कि not false से हमारी magnetic lines of force बाहर निकलेंगी और circular way through होते हुए soft false जो है दुबार में solar night quail के अंदर चली जाए इसके लावा है एक term जो है वह हमारी magnetic field magnetic field जो है वह वाला region होता है जहां तक हमारी magnetic field का effect रहता है मतलब कि हमारे magnetism का effect रहता है लग से हम लोग ने बैटरी के साथ जोट करें complete circuit बना दिया अब इसके अंदर से crunch के passage की विदा से यहां पर magnetism का phenomenon हो रहा है तो इस solid night की इर्दगीत का वो सारा इलाका जहां तक इस magnetism का effect महसूस किया जा सकते है जहां तक यह देखा जा सकते है कि यहां पर भी magnetic field का effect आ रहा है उससे आप किस तरह से magnet से check कर सकते हैं जर्शी बात है यहां पर magnetism produce हो रहा है तो कोई भी magnetic material आएगा तो उससे magnetism attract करेगा मतलब कि magnet से magnetic material से आप जहें हैं different places पर रखके magnetism के फ्रक्कों में field कर सकते हैं तो वह वाला region जो आता है उससे हम लोग magnetic field कहते हैं तो यह कुछ magnetism के बाए में था कि electromagnetism किस तरीके से produce होती है जब भी हम किसी metal की या metal की बहीं required को या हम किसी भी metal की material को किसी electric circuit के अंदर रखें तो electricity के प्रेशिक के अंदर जो है electromagneticism का phenomenon produce हो जाता है इस इसको आज हम लोगों ने देखा है कि electromagneticism किस तरीके से produce होती है